दिल्ली उनिवर्सिट्री के इस स्वरनेम समारों में उपस्तित देश के शिक्षा मंत्री स्री धर्मेंदर प्रदान जी, ड्यूई के वाइस चांसलर, सिपान योगेशनी जी, सभी प्रोफिसर्स, शिक्षगन और सभी मेरा युवास साथी, आप लोगों ने मुझे जब यह निमतर दिया था, तब ही मैंने तय कर लिया था, कि मैं जे आपके हाँ तो आना ही है, और यहां आना अपनों के बीच आने जैसा है, अब सौ साल की फिल्म हम देख रहे थे, दिल्ली उनिवर्सिटी की दुनिया को समझने के लिए, सिरफ यह दिग्योजों को देख लेते हैं, तो भी पता चल जाता है कि दिल्ली उनिवर्सिटी ने क्या दिया है, कुछ लोग मेरे सामने बैटे हैं, इनको मैं विद्ध्यार्थिकाल से जानता हूँ, तो बहुत बड़े बड़े लोग बन गए हैं, और मुझे अनुमान था कि मैं यहां जाओंगा, तो मुझे इन सब पुराने साथियों से मिलने का जुरूर अफसर मिलेगा और मुझे मिल रहा है, साथियों डियू का कोई भी स्टुडेंट हो, कॉलेज फेश, चाहे अपने कॉलेज में हो, या दूसरे कॉलेज में, उसके लिए सबसे इंपोर्टन यही होता है, कि बस किसी तरह उस फेश का हिस्सा बन जाएं, मेरे लिए भी यह अथा ही मोका है, मुझे खुजी है, कि आज जब दिल्ली उनिवर्सिटी के सो साल का सलिबरेशन हो रहा है, तो इस फेस्टिव महोल में मुझे भी आप सब के बीच आने का आउसर मिला है, और साथियों केंपस में आने का आनन भी तभी होता है, जब आप कलीच के साथ आएं, दो दो चल दिये, गप्पे मारते हुए, दुनिया जहान की बाते करेंगे, इसराइल से लेकर के मून तक कुछ छोड़ेंगे नहीं, कॉन सी फिल्म देखी, ओटी पर वो सिरी अच्छी है, वो वाली रिल देखी या नहीं देखी, एने बातों का अठा समंदर होता है, इसलिए मैं भी आज आपकी ही तरह दिल्ली मैट्रों से अपने युवाज दोस्तों से गप सब करते करते हैं यहां पहुचा हूँ, उस बात्चीत में कुछ किस से भी पता चले, और कई दिल्चस्प जानकारिया भी मुझे मिली, साथियों, आज का आउसर एक और वज़त से बहुत खास है, डियू ने एक ऐसे समय में अपने सो वर्ष पूरे किये हैं जब देश अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे होने पर अमृत महुत्सों मना रहा है, कोई भी देश हो, उसकी युनिवर्सिटी, उसके सिक्षन संस्थान, उसकी उपलब्दियों के सच्चा प्रतिमिम होते हैं, ड्यू की भी इन सो वर्षों की यात्रा में कितने ही आइतियासिक पड़ावाये हैं, इसमें कितने प्रफॉसर्स का, कितने स्टूडेंट्स का, और कितने ही दूसरे लोगों का जीवन जुड रहा है, एक तरसे दिल्ली उनिवर्सिटी सिर्फ एक उनिवर्सिटी नहीं, बलकि एक मुमेंट रही है, इस उनिवर्सिटी ने हर मुमेंट को जीया है, इस उनिवर्सिटी ने हर मुमेंट में जान भर दी है, बैस अइतिहासिक अउसर पर युनिवर्सिटी के सभी प्रोफिसर्स और स्टाप को सभी स्टूडेंट्स और अलुमनाई को रजय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों आज इस आयोजन के जरिये यहां नए और पुराने स्टूडेंट्स भी साथ मिल रहे हैं स्वाभाविक है कुछ सदावहार चर्चाएं भी होगी नौर्थ केंपस के लोगों के लिए कमला नगर हर्चन लाइन और मुखरजी नगर से जूड़ी आदे साथ केंपस वालों के लिए सत्य निकतन के किस्से आप चाहे जिस एर के पास आउट हो दो डियू वाले मिलकर इन पर कभी भी गंटों निकाल सकते इस सब के बीच मैं मानता हूं डियू ने सो सालों में अगर अपने एहसासों को जिन्दा रखा है तो अपने मुल्यों को भी जिवन्त रखा है निष्ठा धृति सत्यम यूनिवर्सिटी का ये धे वाक्य अपने हर एक स्ट्रूनेंट की जीवन में गाइडिंग लेंब की तरह है साथियों हमारी यहां कहा जाता है ज्यान वानेन सुखवान ज्यान वानेव जीवती ज्यान वानेव बलवान तस्मात ज्यान मयोभव अर्थात जिसके पास ग्यान है वही सुखी है वही बलवान है और वास्तों में वही जीता है जिसके पास ग्यान है इसलिए जब भारत के पास नालंदा जैसे विश्व विद्याले थे तब भारत सूख और समृद्धी के सिखर पर था जब भारत के पास तक्स सिला जैसे समस्थान थे तब भारत का विज्यान विश्व को गाइड करता था भारत की सम्रुद्ध सिक्षा विवस्ता भारत की सम्रुद्धी की वाहत थी ये वो समय था जब दुनिया की GDP में बहुत बड़ा शेर भारत का होता था लेकिन गुलामी के सैंकड़ों वर्सों के कालखंडे हमारे सिक्षा के मंदिरों को इन एजुकेशन सेंटर्स को तभा कर दिया और जब भारत का बहुधिक प्रवाह रुका तो भारत की ग्रोथ भी थम गई लंबी गुलामी के बात देश आज़ाद हुआ इस दोरान आज़ादी के भावनात्मक जवार को एक मूर्द रूप देने में भारत की युनिवर्सिटी दे एक एहम भूमी का निभाई थी इनके जरिये एक ऐसी युवा पीडी खड़ी हुई जो उस समय के आधोनिक विश्व को ललकार सकती थी दिल्ली उनिवर्सिटी भी इस मूवमेंट का एक बड़ा सेंटर थी डियू के सभी स्टूडन्स वो चाहे किसी भी कोर्स में हो वो अपने संस्थान की इन जड़ों से जरूर परिचित होंगे अतीत की ये समझ हमारे अस्तित्व को आकार देती है आधर्शों को आधार देती है और भविश्य के वीजन को विस्तार देती है साथियों कोई इनसान हो या संस्थान जब उसके संकल्प देश के लिए होते हैं तो उसकी सफलता भी देश की सफलताओं से कदम मिला कर चलती है कभी डियू में केवल तीन कॉलेज थे आज नब्बे से ज्यादा कॉलेज है कभी भारत की एकनोमी थ्रेजाइल के लिस्ट में थी खस्ता हाल थी आज भारत दुनिया की टॉप फाइव एकनोमीज में शामिल हो चुका है आज डियू में पढ़ने वाले लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या जादा हो गई है इसी तरह देश में भी जेंडर रेशियों में काफी सुधार आया है यानि सिक्षन संस्तान की जड़े जितनी गहरी होती है देश की शाखाएं उतनी ही उचाईयों को छोती है और इसलिए भविष्य के लिए भी यूनिवर्सिटी और देश के संकल्पों में एक रुपता होनी शाहिए इंटर कनेक्शन होना चाहिए पचीश साल बाद जब देश अपनी आजादी के सो साल पूरे करेगा तब दिल्ली उनिवर्सिटी अपनी स्थापना के 125 वर्ष मनाएगे तब लक्ष था भारत की स्वतंत्रता अब हमारा लक्ष है 2047 तक विक्षिद भारत का निर्वान पिछली सताब्दी के तीसरे दसक ने अगर पिछली सताब्दी के इतियास के तरब नजर करें तो पिछली सताब्दी के तीसरे दसक ने स्वतंत्रता संग्राम को नई गती दी थी अब इस सताब्दी का ये तीसरा दसक भारत की विकास यात्रा को नई रफ्तार देगा आद देश भर में बड़ी संख्या में युनिवर्सिटी कॉलेज बनाये जा रहे हैं पिछले कुछ वर्षों में IIT, IIM, NIT और MJC संख्या में लगातार भड़ोत्री हुई है ये सभी इंस्टिटूट्स न्यू इंडिया के बिल्डिंग ब्लॉक्स बन रहे हैं साथियों शिक्षा सिर्फ सिखाने की प्रक्रिया नहीं है बल्कि इस सिखने की भी प्रक्रिया है लंबे समय तक शिक्षा का फोकस इसी बात पर रहा कि छात्रों को क्या पढ़ाया जाना चाहिए लेकिन हमने फोकस इस बात पर भी सिफ्ट किया कि छात्र क्या सिखना चाहता है आप सभी के कलेक्टिव एफर्ट से नई राष्ट्रिय सिख्षानीती तयार हुई है अब छात्रों को ये बड़ी सुविदा मिली है कि वो अपनी इच्छा से अपनी पसंद के विश्वों का चुनाव कर सकते हैं सिक्षन संसाओं की क्वालिटी बहतर बनाने के लिए भी हम लगातार काम कर रहे हैं इन इंस्टिटूट्स को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए हम नेशनल इंस्टिटूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क लेकर आए हैं इससे देश्वर के इंस्टिटूशन को एक मोटिवेशन मिल रहा है हमने संस्ताओं की स्वायत्ता को क्वालिटी ऑप एजुकेशन से भी जोड़ा है जितना बहतर संस्ताओं का प्रदर्शन होगा उतनी ही उन्हें स्वायत्ता मिल रही है साथियों सिक्षा की फुचरिस्टिक नीतियां और निरनों का प्रणाम है कि आज इंडियन युनिवर्सिटी की ग्लोबल पहचान बढ़ रही है 2014 में क्यू एस वर्ल रैंकिंग में केवल बारा इंडियन उनिवर्सिटी होती थी 2014 में बारा उनिवर्सिटी लेकिन आज ये संख्या 45 हो गई है हमारे एजुकेशन इंस्टिटूट्स दुनिया में अपनी अलग पहचान बना रहे हैं हमारे संस्थान क्वालिटी एजुकेशन स्टूडन फैकल्टी रेशियो और रेपुटेशन सब में तेजी से सुधार कर रहे हैं और साथियों आप जानते हैं इन सब के पीशे सबसे बड़ी गाइडिंग फोर्स कौन सी काम करते ही है एक गाइडिंग फोर्स है भारत की युवा शक्ति इस हॉल में बैटे ही हो ये मेरे युवाओं की थक्ति साथियों एक समय था जब स्टूडन्स किसी इंस्टिटूट में एड्मिशन लेने से पहले सिर्फ प्लेस्मेंट को वही प्रात्मिक्ता देते थे यानि एड्मिशन का मतलब दिग्री और डिग्री का मतलब नोकरी सिक्षा यहीं तक सिमित हो गई थी लेकिन आज युवा जिन्दी को इसमें बांधना नहीं चाहता वो कुछ नया करना चाहता है अपनी लकीर खूद खींचना चाहता है 2014 से पहले भारत में सिर्फ कुछ सो स्टार्ट अप से आज भारत में स्टार्ट अप्स की संख्या एक लाख को भी पार कर गई है 2014-15 की तुलना में आज 40% से जादा पेटेंट फाइल हो रहे हैं जो पेटेंट जारी हो रहे हैं उनमें भी पांच गुना का इजापा हुआ है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जिसमें भारत 18 वे पाइजन पर था असी से की बात वहां से बढ़कर के आज हम 46 पर पहुंच चुके हैं वो स्थान हमने प्राप्त किया अभी कुछ दिन पहले ही मैं अमेरिका की आत्रा से लोटा हूं आप समने देखा होगा आज भारत का संव्मान कितना बढ़ा है गौरों कितना बढ़ा है क्या कारण है क्या कारण है अज भारत का इतना गौरों भड़ा है उत्तर वही है क्योंकि भारत की क्षमता बढ़ी है भारत के युवाओं पर बिश्वका भरोसा बढ़ा है इसी यात्रा में भारत और अमेरिका के बीश इनिशेटिव और क्रिटिकल एन इमर्जिंग टेक्लोलोजी यहने आइसेट डिल हुई है इस एक समझोते से हमारे युवाओं के लिए धर्ती से लेकर स्पेस तक सेमी कंड़क्टर से लेकर ए आई तक तमाम फिल्ट्स में नए आउसर पैदा होने वाले है जो टेक्नोलोजी पहले भारत की पहुँच से भार होती थी अब हमारे युवाओं को उनकी एक्सेस मिलेगी उनका स्कील डेवलप्मेंट होगा अमेरिका की माइक्रोन गूगल तता एप्लाइड मट्रियल जैसी कंपनियों ने भारत में बड़े निवेश का फैसला लिया है और साथियों ये आहट है ये आहट है कि भविश्य का भारत कैसा होने वाला है आपके लिए कैसे कैसे आउसर दस्तक दे रहें साथियों इंडस्री 4.0 की क्रांती भी हमारे दरवाजे पर आ चुकी है कल तक AI और AR VR के जो किस्से हम साइंस फिक्षन फिल्म में देखते थे वो अब आज हमारी रियल लाइप का हिस्सा बन रहे हैं ड्राइविंग से लेकर सरजरी तक रोबोटिक्स अम न्यू नॉर्मल बन रहा है यह सभी सेक्टर्स भारत की युवापीडी के लिए हमारे स्टूडेंट्स के लिए नए रास्ते बना रहे हैं बीते वर्षों में भारत ने अपने स्पेस सेक्टर को खोला है भारत ने अपने डिफेंस सेक्टर को खोला है भारत ने ड्रोन से जुड़ी नुच्टियों में बहुत बड़ा बड़लाव किया है इन सभी निर्णों से देश के जादा से जादा युवाओं को आगे बढ़ने का मौका मिला है साथियों भारत की विकास यात्राग से हजारों युवाओं को हमारे स्टूडन्स का कैसे लाभ हो रहा है इसका एक और पक्ष्ण है आज दुनिया के लोग भारत को भारत की पहचान को भारत की संस्कृति को जानना चाह रहे हैं कोरोना के समय दुनिया का हर देश अपनी जरूरतों के लिए परिशान था लेकिन भारत अपनी जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ दूसरे देशों की भी मदद कर रहा था लिहाजा विश्व में एक क्यूरियोसिटी पैदा हुई कि आखिर भारत के वो कौन से संस्कार है जो संकट में भी सेवा का संकल्प पैदा करते हैं भारत का बढ़ता सामर्त हो भारत की जी ट्विंटी प्रसिदेंसी हो यह सभी भारत के प्रती कौतुहर बढ़ा रहे हैं इससे हमारे जो हुमेनिटीज के स्टेंडर्स हैं उनके लिए अनेकों नए अउसर पादा होने वाले हैं योग जैसा हमारा विज्ञान हमारी संस्कृति हमारे फेस्टिवल हमारा लीटरेचर हमारी हीस्ट्री हमारा हैरिटेज हमारी वीधाएं हमारी व्यंजन आज हर किसी की चर्चा हो रही है हर किसी के लिए नया आकरशन पैदा हो रहा है इसलिए उन भारतिय युवाओं के डिमान भी बढ़ रही हैं जो विश्व को भारत के बारे में बता सके हमारी चीजों को दुनिया तक पहुँचा सके आज डिमोक्रिसी एक्वालिटी और मिचल रिस्पेक्ट जैसे इंडियन वैल्यूज दुनिया के लिए मान भी ये पैमाना बन रही है गवर्मेंट फर्म से लेकर डिप्लोमेसी तक कई खेत्रों में भारतिय युवाओं के लिए लगातार नए मौके बन रहे हैं देश में हिस्ट्री हेरिटेज और कल्चर से जुड़े खेत्रों ने भी युवाओं के लिए अपार संभावनाय बना दी है आज देश के अलगलग राज्यों में ट्राइबल मुजियम मन रहे हैं पीम मुजियम के जरिये आज भारत आज आज भारत की विकास यात्रा के दर्शन होते हैं और आपको ये जान करके भी अच्छा लेगा गया कि दिल्ली में विश्वकां सबसे बड़ा हैरिटेज मुजियम यूगे यूगीन भारत ये भी बनने जा रहा है कला संस्कृति और इतिहास से जुड़या विवाओं के लिए पहली बार पैशन को प्रोपेशन बनाने के इतने अवसर पादा हो रहे हैं इसी तरह आज दुनिया में भारतिय टीचर्स की अलग पहचान बनी है मैं ग्लोबल लीडर से मिलता हूँ उन में से कई अपने किसी ने किसी इंडियन टीचर से जुड़े किसे बताते हैं और बड़े गवरों से बताते हैं इस सब के लिए हमारी यूनिवर्सिटीज को हमारे इंस्टिटूशन को तयार होना है अपने माइंड सेट को तयार करना है हर यूनिवर्सिटी को अपने लिए एक रोड मैप बनाना होगा अपने लक्षों को तैक करना होगा जब आप इस संस्थान के 125 वर्ष मनाएं तब आपकी गिंती वर्ल्ड की टॉप रैंकिंग वाली उनिवस्टिटी में हो इसके लिए अपने प्रयाद बढ़ाएं कि फ्यूचर मेकिंग इनोवेशन्स आपके यहां हो दुनिया के बेस्ट आइडियाज और लीडर्स आप यहां से निकले इसके लिए आपको लगातार काम कर रहा होगा लेकिन इतने सारे बदलाओं के बीच आप लोग पूरी तरह मत बदल जाएगा कुछ बाते बहसी ही छोड़ दीजिएगा भाई नौर्थ केमपस में पटेल चेस्ट की चाए नूडल साउथ केमपस में चानक क्याज के मोमोश इनका टेस्ट न बदल जाएग यह भी आपको एंशॉर करना होगा साथियों जब हम अपने जीवन में कोई लक्ष ताय करते हैं तो उसके लिए पहले हमें अपने मन मस्तिस्क को तयार करना होता है एक राष्ट के मन मस्तिस्क को तयार करने की यह जिम्मेदारी उसके एजुकेशन इंस्टिटूट को निभानी होती है हमारी नई जनरेशन फ्यूचर रेडी हो वो चैलेंजीज को एक्सेप्ट करने और फेस करने का टेंप्रामेंट रखती हो यह शिक्षा संस्थान के वीजन और मिशन से ही संभव होता है मुझे विश्वास है दिल्ली उनिवर्सिटी अपनी स्यात्रा को आगे बढ़ाते हुए इन संकल्पों को जरूर पुरा करेगी इसी के साथ आप सभी को इस शताब दिवर्स की यात्रा को जिस प्रकार से आपने आगे बढ़ाया है उसे और अधिक सामर्थ से और अधिक शांदार तरीके से और अधिक सपने और संकल्पों को ले करके सिद्धी को प्राप्त करने का रास्ता बनाते हुए आगे बढ़े सिध्धियां आपके कदम चुमती रहे आपके सामर्थ से देश बढ़ता रहे इसी कामना के साथ आप सबको बहुत बहुत शुक्वामना है धन्यवाद